Hello दोस्तों, मैं हूं निशांत सिंह, आपका मेंटर्स, और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Defence Tutor में। तो आज की इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं nda chemistry के कंप्लीट कोर्स के लेक्चर नंबर 42 को, और आज का चैप्टर हमारा atomic structure and radioactivity है। और इस चैप्टर में हमने पिछले वाले वीडियो में कंसेप्ट 1 में हमने जो भी डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी थे उनके रिगार्डिंग जो थ्योरी दिए थे, उनके ड्रॉबैक थे, जो भी इलेक्ट्रॉन्स के बारे में पढ़ा था हमने, फिर प्रॉपर्टीज ऑफ कैथोड रे को समझा था, उसके प्रॉपर्टीज़ को भी समझा था। तो आज इस वीडियो में हम चार्ज और मास के रेशियो के बारे में समझेंगे, प्रोटॉन्स के बारे में समझेंगे और न्यूट्रॉन्स के बारे में भी समझेंगे। तो प्रोटॉन्स के रिगार्डिंग कुछ प्रॉपर्टीज़ को भी समझेंगे, एनोड रे के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा न करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा पहला टॉपिक है चार्ज और मास का रेशियो। चार्ज यानी ई और मास रेशियो यानी एम मतलब मास, ठीक है। तो ई बाई एम का रेशियो समझेंगे और आपको एक बहुत बढ़िया एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताएंगे ई बाई एम के रिगार्डिंग, यानी चार्ज और मास के रेशियो के रिगार्डिंग को। तो पूरा वीडियो देखिए, एंड तक देखिए, ताकि आप किसी का भी वीडियो, वीडियो देखिए आप और पूरा एंड तक देखिए, ताकि वहाँ से आपको कुछ सीखने के लिए मिल सके। तो चलिए वीडियो को, वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं, टॉपिक में हम आगे बढ़ते हैं। तो चार्ज और मास का रेशियो क्या है? चार्ज और मास, ठीक है, charge upon mass ratio is the charge mass ratio, ठीक है। तो देखिए चार्ज और मास, सबसे पहले चार्ज और मास जे जे थॉम्सन के द्वारा बताया गया था, ठीक है। किसके द्वारा बताया गया था? जे जे थॉम्सन के द्वारा। जब जे जे थॉम्सन ने नाइनटीन हंड्रेड कितना एटीन हंड्रेड सॉरी एटीन हंड्रेड नाइन्टी सेवन में इलेक्ट्रॉन्स के बारे में हमें बताया था, उसी समय उन्नीस उसी के कुछ समय बाद उन्होंने उसी ईयर में ही 1897 में ही उन्होंने चार्ज और मास के रेशियो में बताया था। और वो कहाँ से बताया था चार्ज और मास रेशियो को? वो हमें बताया था डिफ्लेक्शन ऑफ किसी भी डिफ्लेक्शन, किसी भी चार्ज का हमें डिफ्लेक्शन बताया था किसी इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के प्रेजेंस में जो चार्ज और मास का चार्ज का डिफ्लेक्शन हुआ था, वहाँ से उसी से आपको चार्ज और मास रेशियो आया था, ठीक है। तो देखिए चार्ज और मास रेशियो कहाँ से आया था उसको हम पूरा डिराइव करेंगे, अभी आपको बताएंगे, तो आप बेफिक्र रहिए। देखिए आपको सिलेबस में चार्ज और मास रेशियो का डेरिवेशन नहीं पढ़ना है, लेकिन फिर भी आपको, अ, उसके, उम, प्लस पॉइंट यानी आपको कुछ कंसेप्ट के, अ, ध्यान में रखते हुए हम कुछ आपको समझाएंगे ताकि वहाँ से कुछ आप सीख सके, ठीक है। तो चार्ज और मास रेशियो वहाँ से इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के प्रेजेंस में उन्होंने बताया था, ठीक है। तो नेक्स्ट है क्या? नेक्स्ट है कि चार्ज और मास रेशियो इलेक्ट्रॉन्स के लिए, चार्ज और मास रेशियो फॉर इलेक्ट्रॉन्स के लिए ध्यान से देखिए, चार्ज और मास रेशियो फॉर इलेक्ट्रॉन्स के लिए यानी इलेक्ट्रॉन्स का चार्ज, इलेक्ट्रॉन्स का मास कितना मिला था हमें? Minus one point seven five double eight into ten to power eleven coulomb पर के जी, ठीक है। ये क्या था हमें? ये चार्ज और मास रेशियो किसका था? इलेक्ट्रॉन्स का था, ठीक है। तो ये चार्ज और मास रेशियो इलेक्ट्रॉन्स का था, ध्यान से इसे याद रखिए। और नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या मिला था कि नेक्स्ट पॉइंट जो चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का चार्ज, इलेक्ट्रॉन का चार्ज आर ए मिलिकन के द्वारा, यानी किसी भी इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज होते हैं कितने होते हैं? Minus one point six into ten to power minus nineteen coulomb, यही चार्ज होते हैं इलेक्ट्रॉन्स का। इलेक्ट्रॉन्स का चार्ज यही होता है। और ये जो चार्ज हो हमें सबसे पहले आर ए मिलकन ने दिया था। किन्होंने दिया था? आर ए मिलकन के द्वारा बताया गया था, ठीक है। तो आर ए मिलकन ये चार्ज दिए थे और जस्ट ये जब चार्ज दिए थे 1897 में जब जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन्स के बारे में बताया था, तो उसके बाद आर ए मिलकन हमें चार्ज के बारे में बताए थे कि इलेक्ट्रॉन में कितना चार्ज होता है। लेकिन तब तक हमें मास के बारे में, इलेक्ट्रॉन्स का मास के बारे में कोई हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं था कि इलेक्ट्रॉन्स का मास कितना होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स का इलेक्ट्रॉन्स एक माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल है, तो उसके मास को निकालना बहुत ही कठिन हो रहा था, बहुत ही डिफिकल्टी फेस करना पड़ रहा था। लोग उसे, साइंटिस्ट लोग उसे क्या कर रहे थे, निकाल नहीं पा रहे थे मास का। तो जस्ट जे जे थॉम्सन ने ही चार्ज और मास रेशियो निकाला। तो देखिए आपको यहाँ से एक इंटरेस्टिंग चीज़ आने वाला है कि चार्ज और mass ratio mass of electrons के पता होने से पहले ही, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के पता होने से पहले ही हमें चार्ज और मास रेशियो मिल गया था। तो आप सोचिएगा अरे ये क्या बोल रहे हैं सर कि इलेक्ट्रॉन्स और मास का रेशियो कब मिलेगा, जब इलेक्ट्रॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स का वैल्यू पता हो और मास का वैल्यू पता हो तभी इलेक्ट्रॉन और मास का रेशियो निकलेगा। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं, हमें इलेक्ट्रॉन्स का वैल्यू तो पता था लेकिन मास का वैल्यू पता नहीं था, लेकिन हमें चार्ज अपॉन मास का रेशियो हमें पता चल गया था, ठीक है। चार्ज अपॉन मास का रेशियो पता चल गया था, ठीक है। तो यहाँ से चार्ज अपॉन मास का रेशियो पता चल गया था, तो जैसे ही पता चला हमें चार्ज और मास का रेशियो, तभी मास ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को निकाला गया, ठीक है। तो अब आप समझते हैं कि चार्ज और मास रेशियो कैसे पता चला होगा, ठीक है। चार्ज और मास रेशियो कैसे पता चला होगा। तो क्या किया गया था कि एक, एक, एक इलेक्ट्रिक फील्ड के प्रेजेंस में और मैग्नेटिक फील्ड के प्रेजेंस में, ठीक है। ये आपका हो गया इलेक्ट्रिक फील्ड और ये क्या हो गया आपका मैग्नेटिक फील्ड हो गया, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड के प्रेजेंस में, किस किस के प्रेजेंस में, मैग्नेटिक फील्ड के प्रेजेंस में, इलेक्ट्रिक फील्ड के प्रेजेंस में एक चार्ज को क्या किया गया, एक्सलेट किया करवाया गया और वो क्या हुआ, सर्कुलर पाथ पे घुमा। जब भी देखिए इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के प्रेजेंस में किसी चार्ज को आप एक्सलेट करवाते हैं या फिर नॉर्मल वेलोसिटी से फेंकते हैं, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से फेंकते हैं, तो उस सब के रिगार्डिंग अलग अलग पाथ हमें मिलता है। एक स्ट्रेट पाथ मिलता है, कभी हमें पैराबोलिक पाथ मिलता है, कभी हमें सर्कुलर पाथ मिलता है। तो उसी के रिगार्डिंग क्या किया गया था कि एक चार्ज को क्या किया गया था, उसको एक्सलेट करवाया गया था सर्कुलर पाथ पे, जिसका रेडियस था क्या, आर रेडियस था। तो आपको पता है कि किसी भी इन एनी किसी भी सर्कुलर पाथ में, किसी भी सर्कुलर पाथ के रिगार्डिंग किसी भी ऑब्जेक्ट को सर्कुलर पाथ में चलने के लिए सेंट्रीपीटल, फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा सेंट्रीपीटल सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के बारे में, तो किसी भी सर्कुलर पाथ में किसी ऑब्जेक्ट को चलने के लिए सेंट्रीपीटल फोर्स का जरूरी होता है। और सेंट्रीपीटल फोर्स कितना होता है, वो होता है एम वी स्क्वायर के, M V square upon R के बराबर होता है, ठीक है। तो इस, इस जगह पे, इस पर्टिकुलर जगह पे, इस केस में हमें जो M V square upon R है, यानी सेंट्रीपिटल फोर्स जो है वो कौन दे रहा है हमें, वो दे रहा है फोर्स ऑफ मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा। यानी फोर्स ऑफ मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा क्या होता है, क्यू वी बी, यानी किसी भी चार्ज को भी वेलोसिटी से फेंक रहे हैं बी मैग्नेटिक फील्ड में, तो वहाँ पे फोर्स कितना लगता है, क्यू वी बी लगता है। तो यही क्यू वी बी फोर्स हमें यहाँ पे क्या दे रहा है, वहाँ पे सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा है। तो क्यू वी बी यहाँ पे हो गया, वी से एक भी कट गया और क्यू अपॉन एम क्या हो गया बताइए, ये हो गया V upon B into R हो गया, ठीक है। और ये V upon B into R, V upon B into R तो हमें पता चल गया। तो यहाँ से हम एक रिलेशन होता है, V इक्वल टू क्या होता है बताइए, V इक्वल टू एक रिलेशन होता है, V इक्वल टू हमें मिलता है E अपॉन B होता है, क्या होता है, E अपॉन B होता है, ठीक है। आप फिजिक्स पढ़े होंगे जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, तो वहाँ पे आप इस चीज़ को समझेंगे V equal to E upon B होता है। और देखिए ये कहाँ से आता है, आपको हम थोड़ा सा ब्रीफ में बता देते हैं कि किसी भी चार्ज को आप इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के प्रेजेंस में रखते हैं, जब वो इक्विलिब्रियम में आ जाता है तो फोर्स मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा, फोर्स मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा क्यू भी बी होता है, फोर्स इलेक्ट्रिक फील्ड के द्वारा क्या होता है, फोर्स इलेक्ट्रिक फील्ड के द्वारा क्यू इंटू ई होता है, और ये दोनों क्या होते हैं, बराबर हो जाते हैं, यानी F one F two, F one equal to F two, यानी Q V B equal to क्या होते हैं, क्यू इंटू ई के, क्यू से क्यू कट गया, वी बी इक्वल टू क्या हो गया, ई यहाँ गया, तो वी इक्वल टू यहाँ से क्या आ गया, ई अपॉन बी आ गया, ठीक है। तो ये होता है, ये कब होता है ये, यानी किसी भी जब इक्विलिब्रियम में आ जाता है कोई चार्ज इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड में, ठीक है। तो ये आप सब फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा ये सब, तो यहाँ पे हमको ये सब उतना बताना नहीं चाहिए था, लेकिन फिर भी आपको रिवीजन के तौर पे बता दिया, ठीक है। तो यहाँ से आप वी का वैल्यू यहाँ पुट कीजिएगा तो क्या आ जाएगा बताइए, यहाँ पे E upon B square into R, R का वैल्यू पता होगा, और इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के प्रेजेंस में तो ये निकाला ही गया था, तो उसका वैल्यू स्वाभाविक है दिया ही होगा। तो ये क्या बताया गया यहाँ पे कि चार्ज और मास का रेशियो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के प्रेजेंस में ही निकाला गया था। तो यहाँ से आपको चार्ज और मास का रेशियो आता है। और यहाँ से इंटरेस्ट, इंटरेस्टिंग फैक्ट क्या, क्या पता चला आपको कि चार्ज और मास हमें पहले पता था और उसके बाद क्या क्या बताया गया उसे, उसके बाद मास ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का वैल्यू निकाला गया। चार्ज और मास पता है और ई का वैल्यू देखिए E upon E upon M था, इसका वैल्यू हमें पता है किसी का भी, जैसे इलेक्ट्रॉन्स का रिगार्डिंग क्या था, इलेक्ट्रॉन्स के रिगार्डिंग था कितना था बताइए, minus one point seven double eight seven five double eight in ten to power eleven coulomb per K G. तो यहाँ से इसका वैल्यू इधर डालेंगे, ई का वैल्यू पता है हमें, यहाँ से एम का वैल्यू निकल जाएगा, ठीक है। तो ये एक इंटरेस्टिंग फैक्ट था इसके रिगार्डिंग। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट को समझते हैं। देखिए बच्चों, हमारा यही कहना है कि आप हमारे वीडियो को मन लगा के पढ़िए, ध्यान से पढ़िए। देखिए हमें रिजल्ट चाहिए आपसे, ताकि हम बहुत सारे बच्चों को बता सकें, बहुत सारे लोगों को दिखा सकें कि हमारे पढ़ाए हुए बच्चे ही कंसेप्ट को समझते हुए, अच्छे से समझते हुए, नॉलेज के साथ साथ उन्होंने एग्जाम को क्रैक किया है, एग्जाम को क्लियर किया है। क्यों, क्योंकि हम ये इसलिए बोल रहे हैं कि एक बच्चे का हमें बहुत सारे इतना मेहनत करने के बावजूद भी बहुत सारे बच्चे का गलत सलत कमेंट आता रहता है, अनाप शनाप कुछ कुछ कमेंट करते रहते हैं, तो उससे हमें थोड़ा बुरा लगता है, लेकिन उसका उनको हम सीधे जवाब नहीं दे सकते। उन्हें हम आपके थ्रू आप, आप एग्ज़ाम क्रैक के दिखाइए, उसके थ्रू हम उनको जवाब देंगे, ठीक है। अब जब भी एग्ज़ाम क्रैक कीजिए, बहुत सारे बच्चे का ये भी कहना है कि सर एग्ज़ाम बुक में तो हर चीज़ दिए होते हैं, बुक सारे जो हमें एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करवाते हैं, बोलते हैं वो तो बुक में आंसर मिल दिए होते हैं, तो हम उन्हें बोले थे, ये भी बात उन्होंने बताया था कि बुक में तो हर चीज़ दिया होता है, लेकिन सब बच्चा टॉपर नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि बुक में तो हर चीज़ दिया होता है, उसको सब बच्चा नहीं पढ़ पाते हैं, ठीक है, सब बच्चे उसे नहीं पढ़ पाते हैं, अच्छे से नहीं समझ पाते हैं। तो उसे हम आपको ब्रीफली, आपको बुक पढ़ने से क्या होते हैं, ज़्यादा समय बर्बाद होते हैं, ठीक है, ज़्यादा समय लगते हैं। हम उसे ब्रीफली उसको आपको खुद से वीडियो के माध्यम से समझा के आपको बताना चाहते हैं, एक एक कंसेप्ट को क्लियर करना चाहते हैं ताकि आपका समय बचे और आप कुछ अच्छा से अच्छे से एकदम हर चीज़ सीख पाएँ, ठीक है। तो उन सभी चीज़ को नेग्लेक्ट करते हुए हम अपने पढ़ाई पे ध्यान देंगे। और जब भी आप एग्जाम में आप पास हो, एग्जाम क्रैक करें, तो आप अपना हर एक चीज़, अपना जो भी आपके रोल नंबर है, अपने नंबर है, आप सब चीज़ बताएँ, सिर्फ अपने नंबर दें, आपका हम अपने चैनल पे हम आपको बताएंगे कि हाँ ये बच्चा हमारे द्वारा पढ़ाया गया था और इन्होंने पास किया था, उससे हमें भी खुशी होगा और वैसे बच्चों को वहाँ पे सीख मिलेगा, ठीक है। तो चलिए हम आपसे विनती करते हैं कि आप मन लगा के पढ़िए, अच्छे से पढ़िए और हम भी अच्छे से पूरा मेहनत करेंगे आप पे भी, ठीक है। तो चलिए प्रोटॉन्स के बारे में समझते हैं। किसके बारे में समझते हैं हम? प्रोटॉन्स के बारे में समझते हैं। तो देखिए प्रोटॉन्स बेसिकली आते कहाँ से? हाइड्रोजन एटम, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के बारे में पता होगा। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन क्या होते हैं कि हाइड्रोजन में जो उसके एटॉमिक नंबर होते हैं, एटॉमिक नंबर हाइड्रोजन के वन होते हैं, ठीक है, वन होते हैं। और इसी एटॉमिक नंबर वन होते हैं, यानी इसके पास एक, एक इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो वन इलेक्ट्रॉन्स को अगर वन इलेक्ट्रॉन्स को अगर रिमूव कर देते हैं तो हाइड्रोजन के पास क्या बजाते हैं, एक भी इलेक्ट्रॉन्स नहीं बजाते हैं, यानी उसके पास प्लस चार्ज आ जाता है। क्या आता है? प्लस चार्ज आता है। और इसी एच प्लस आयन को हम प्रोटॉन के नाम से भी जानते हैं। अगर कोई पूछे एच प्लस आयन क्या होता है, ऑप्शन में दे दे के पूछ सकता है, H plus ion is electron, proton, neutron, कुछ भी, E T C, none of these, कुछ भी पूछ सकता है। तो आप क्या पूछिएगा वहाँ पे, प्रोटॉन डालिएगा। क्या डालिएगा? H plus ion is a proton, just like a proton, ठीक है। तो यहाँ से प्रोटॉन पता चला हमें कि एच प्लस आयन क्या है, प्रोटॉन आया है, प्रोटॉन है, और प्रोटॉन के पास क्या होता है, प्लस चार्ज होते हैं। तो चलिए समझते हैं प्रोटॉन्स के बाद में। देखिए the existence of positively charge particle of an atom is shown by E Goldstein in 1886। यानी जो एग्जिस्टेंस ऑफ पॉजिटिवली चार्ज, यानी पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिवली चार्ज का जो एग्जिस्टेंस था वो ई गोल्डस्टीन के द्वारा बताया गया था, वो 1886 में, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन्स के बारे में जे जे थॉम्सन ने बताया था, कब बताया था? 1897 में। कब बताया था? 1897 में उन्होंने बताया था, 1897 में बताया था, ठीक है। और इन्होंने 1886 में बताया था क्या, गोल्डस्टीन ने पॉजिटिवली चार्ज के बारे में। तो देखिए जैसे आपको बताया था हमने कि कैथोड सिमिलरली जैसे कैथोड से हमें पता चला कि कैथोड निगेटिवली चार्ज कंटेन करता है, उसी तरह हमें वहाँ से इलेक्ट्रॉन मिला था, उसी तरह सिमिलरली यहाँ पे हमें एनोड रे से और कैनाल रे से क्या मिलेगा, हमें प्रोटॉन्स के बारे में पता चला कि ये दोनों भी पॉजिटिवली चार्ज कंटेन करते हैं, तो ये भी क्या है, प्रोटॉन्स को कंटेन करते हैं, ठीक है। तो देखिए हम समझते हैं, वहाँ पे तो हमने पढ़ लिया था कि कैथोड रे कहाँ से आते हैं, वो सिमिलरली हाई इलेक्ट्रिक हाई इलेक्ट्रिक करंट को क्या करते हैं आप, हायर वोल्टेज से, किसी इलेक्ट्रिक करंट को हायर वोल्टेज से क्या करते हैं, फ्लो करवाते हैं किसी गैसेस एट लो प्रेशर पे, ठीक है। जो गैस होते हैं वो लो प्रेशर पे होते हैं, तो वहाँ से एक जो रे एमिट होता है उस रे को हम कैथोड रे कहते हैं। तो सिमिलरली यहाँ पे एनोड रे के बारे में समझेंगे कि एनोड रे क्या होते हैं कि जब भी when high voltage supplied across electrode, किसी इलेक्ट्रोड के रिगार्डिंग इलेक्ट्रोड के पास आप अगर हाई वोल्टेज को सप्लाई करते हैं, हाई वोल्टेज में उसको देते हैं, ठीक है, तो वहाँ से एक रे प्रोड्यूस होता है। क्या प्रोड्यूस होता है? एक रे प्रोड्यूस होता है, ठीक है। वहाँ से जब भी आप किसी हाई वोल्टेज से किसी इलेक्ट्रोड पे अगर हाई वोल्टेज देते हैं तो वहाँ से एक रे प्रोड्यूस होता है।
जो कि पास होता है किससे, परफोरेटेड कैथोड से। परफोरेटेड कैथोड कहने का मतलब एक ऐसा कैथोड जहाँ पे क्या हो, छिद्र हो, ठीक है, क्या हो, छिद्र हो, ठीक है। तो परफोरेटेड कैथोड से इस कैथोड रे से, इस कैथोड से परफोरेटेड यानी छिद्र वाले कैथोड से पास होता है और पास होता है और पास होते ही जस्ट इसके opposite side, just behind the cathode, just इसके अपोजिट साइड यानी यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे क्या करते हैं, एक ग्लो करते हैं। क्या करते हैं, वो एक ग्लो प्रोड्यूस करते हैं, यानी एक जला हुआ जैसा लाल कलर का एक ग्लोइंग चीज़ वहाँ पे उसको हमें दिखता है वहाँ पे, ठीक है। जस्ट कहाँ, जस्ट आपके परफोरेटेड कैथोड के जस्ट पीछे, ठीक है। और वो जो हमें दिखता है, जो रे हमें वहाँ पे महसूस होता है, जो हमें दिखता है, वही रे क्या होता है, वही रे होता है एनोड या फिर कैनाल रे होते हैं, ठीक है। तो आपको पता चल गया कि जब भी आप हाई वोल्टेज से एक इलेक्ट्रोड के पास आप किसी इलेक्ट्रोड पे प्रोड्यूस कीजिएगा हाई वोल्टेज, तो वहाँ से क्या होगा, एक रे प्रोड्यूस होगा और उसको अगर आप कैनाल से किसी भी कैथोड परफोरेटेड कैथोड से पास करवाइएगा तो जस्ट परफोरेटेड कैथोड के बिहाइंड यानी पीछे एक आपको ग्लोइंग चीज़ दिखेगा रेड कलर का, तो वो क्या होगा, एक क्या होगा आपका, वही रे होगा और वो रे, उस रे को हम क्या कहेंगे, एनोड रे या फिर कैनाल रे कहेंगे, ठीक है। तो ये बेसिकली आपको एनोड रे कैनाल रे के रिगार्डिंग कुछ पॉइंट था, इसे आपको समझना था, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट समझते हैं, क्या समझेंगे नेक्स्ट हम, कि magnitude of charge on proton. जैसे magnitude of charge on electron क्या था, minus one point six nine into ten to power minus nineteen coulomb. उसी तरह magnitude of charge of proton क्या है हमें, one point six into ten power ten to power minus nineteen coulomb, यानी आपको प्रोटॉन में क्या है, प्लस में थे और इलेक्ट्रॉन में क्या है, माइनस में, ठीक है। चार्ज वही है, मैग्नीट्यूड वही है, सिर्फ आपको साइन का डिफरेंस है। मास ऑफ प्रोटॉन क्या होते हैं, one point six seven three into ten to power minus twenty seven K G, ठीक है, one point six seven three into ten to power minus twenty seven K G. तो ये आपको मास ऑफ प्रोटॉन है, इसको आप याद रखिए। वैसे ही सिंपल चीज़ है, ये सभी को याद रहते हैं, तो इसको याद रखिए। और आप इसको ग्राम में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो ग्राम में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, ग्राम में कन्वर्ट करने के लिए बताइए क्या करते हैं, थाउजेंड से क्या करते हैं, उसे मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते हैं, तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई करने का मतलब टेन टू पावर थ्री से मल्टीप्लाई करना, और ten to power minus twenty seven है तो ये क्या हो जाएगा, घट जाएगा, और घट के कितना हो जाएगा, ten to power minus twenty five gram हो जाएगा, ठीक है। पाँच छः सात क्या हो जाएगा, चार तीन सात, यानी चार हो जाएगा, सॉरी दोस्तों चार तीन सात हो जाएगा, यानी twenty minus twenty four gram हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, mass of proton in gram में पता चल गया। तो अब हम क्या समझेंगे, प्रॉपर्टीज ऑफ एनोड रे के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में पढ़ेंगे, प्रॉपर्टीज ऑफ एनोड रे के बारे में पढ़ेंगे। तो फर्स्ट प्रॉपर्टीज हमें एनोड रे के बारे में यही बताया जाता है कि एनोड रे क्या होते हैं, ट्रेवल्स करते हैं स्ट्रेट लाइन में और कास्ट करते हैं, क्या करते हैं, एक शैडो हमें देते हैं, शैडो यानी प्रतिबिंब बनाते हैं, एक छाया बनाते हैं, ठीक है। तो देखिए जैसे एनोड रे भी क्या थे, कैथोड रे, सॉरी कैथोड रे क्या थे कि कैथोड रे भी स्ट्रेट लाइन में ही पास, पास मतलब सॉरी फ्लो करते थे, पास करते थे।
और क्या करते हैं, वो भी एक शैडो बनाते थे, ठीक है। सिमिलरली एनोड रे भी क्या होते हैं, स्ट्रेट लाइन पास करते हैं और वो भी शैडो बनाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है क्या कि the anode ray are deflected by magnetic and electric field. जैसे कैथोड रे मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिक फील्ड के प्रेजेंस में डिफ्लेक्ट कर जाते थे, यानी जैसे आप कैथोड रे के इस तरह से टेबल कर रहा है स्ट्रेट लाइन में, अगर आप यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड डाल दिए तो वो इस तरह से डिफ्लेक्ट कर जाते थे। इसी तरह अगर आप यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड डालिए तो वो भी इस तरह से डिफ्लेक्ट कर जाते थे, लेकिन डिफ्लेक्ट करने के बाद भी वो स्ट्रेट लाइन पाथ में ही चलते थे, ना कि ऐसे डिफ्लेक्ट कर रहे हैं और ऐसे जाके इधर चलने लग रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं। यहाँ से डिफ्लेक्ट करेंगे फिर भी स्ट्रेट लाइन पाथ में ही चलेंगे। तो सिमिलरली उसी तरह एनोड रे भी इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के प्रेजेंस में डिफ्लेक्ट करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा कि the anode ray can rotate a wheel placed in their path and having heat heating effect. देखिए एनोड रे, जैसे आपको पता है कि कैथोड रे क्या थे, देखिए आपको कैथोड एनोड इसके लिए बता रहे हैं एक साथ ताकि आपको कैथोड का भी याद हो जाए, एनोड का भी याद हो जाए और आपका कंसेप्ट भी क्लियर हो जाए, ठीक है। तो देखिए एनोड रे कैसे, जैसे आप कैथोड रे के बीच में कैथोड रे पास कर रहा है उसके बीच में अगर आप व्हील को डाल देते हैं तो वो क्या करते हैं, अगर व्हील को डालते हैं पास कर रहा है तो क्या करते हैं, वो उसे रोटेट कर देता है, किसे, उसे क्या करता है, वो रोटेट कर देता है, उसके पास काइनेटिक एनर्जी आ जाता है, यानी उसके बाद जैसे ही रोटेट करता है स्पिन कर देता है, उसके बाद काइनेटिक एनर्जी आ जाता है। और आपको पता है कि काइनेटिक एनर्जी उन्हीं सभी चीज़ के पास होता है जिनके जो पार्टिकल नेचर के होते हैं, यानी जिसके पास मास होते हैं, ठीक है। तो जैसे आपको पता है कि काइनेटिक एनर्जी जो होते हैं वो half of M V square के बराबर होते हैं, ठीक है। ये सबको पता होता है क्योंकि ये काइनेटिक एनर्जी का बेसिक फार्मूला ये सब बचपन से ही लोग पढ़ते हैं, नाइन टेंथ से ही आता रहता है, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी का value half of M V square होता है। किसी भी वस्तु के पास, किसी भी चीज़ के पास अगर काइनेटिक एनर्जी आ जाए तो इसका मतलब हुआ कि उनके पास मास है, क्या है, उनके पास मास प्रेजेंट है। तो सिमिलरली जैसे ही आप कैथोड रे के पाथ में अगर आप किसी व्हील को डालते हैं तो वो क्या करता है, उसे स्पिन कर देता है और उस स्पिन से काइनेटिक एनर्जी मिलता है और इससे हमें यही पता चलता है कि वो जो रे है वो क्या करते हैं, वो पार्टिकल नेचर के होते हैं, उनके पास भी मास होते हैं, ठीक है। तो सिमिलरली एनोड रे भी क्या होते हैं, वो व्हील को जैसे ही उसके पाथ में व्हील को डालते हैं वो फिर रोटेट कर देते हैं और वो क्या करते हैं, उसे हीटिंग इफेक्ट भी हमें देते हैं, यानी उसे गर्म भी कर देते हैं, हमें वहाँ से हीटिंग इफेक्ट का भी, हीटिंग इफेक्ट भी महसूस होता है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। ये पॉइंट नंबर फोर है प्रॉपर्टीज ऑफ एनोड रे का। तो इसमें यही कहा जा रहा है कि जो चार्ज और मास रेशियो है पॉजिटिव रे का, जो पॉजिटिव रे के चार्ज और मास रेशियो है वो डिपेंड करते हैं the nature of gas taken through the tube, यानी जिस नेचर, जिस गैस को, जिस इलेक्ट्रोड को हम जिस गैस में रखे हुए हैं उसके, उस पर भी वो क्या करते हैं, डिपेंड करते हैं, ठीक है, कि हमें कैसा इलेक्ट्रोड है, कैसा गैस का नेचर है, ठीक है। जैसे आपको कैथोड रे जिससे भी आपको गैस में था, जिस भी गैस में था एट लो प्रेशर पे, जिस भी गैस में लो प्रेशर पे वो जो रखा हुआ था वो वहाँ से जो कैथोड रे हमें मिल रहा था, सिमिलरली उसी तरह जो पॉजिटिवली चार्ज एनोड रे हैं वो भी क्या करते हैं, उसी गैस के, अगर उस गैस के नेचर को चेंज करेंगे और गैस को बदलते हैं तो हमें ई बाई एम का रेशियो भी चेंज होता हुआ दिखेगा, ठीक है। तो वो उन सभी के गैस के नेचर पर भी डिपेंड करते हैं, ठीक है। सिमिलरली क्या है कि वो जो एक नेक्स्ट पॉइंट है इसी में कि जो आपका जो ई अपॉन मास रेशियो है पॉजिटिवली चार्ज का, किसका, पॉजिटिवली रे का, यानी प्रोटॉन्स का समझ सकते हैं, प्रोटॉन्स का वो क्या होते हैं, लेस होते हैं। क्या होते हैं, लेस होते हैं। ध्यान से सुनिए, लेस होते हैं, ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकते हैं, वो लेस होते हैं किसके, then E upon mass ratio of electrons के, ठीक है। तो देखिए E upon mass ratio of electrons के बड़ा बड़े हैं वो E upon mass ratio of protons के। तो चलिए समझते हैं कि ऐसा क्यों, क्यों E upon mass ratio electrons का बड़ा है E upon mass ratio of protons से। तो देखिए इसके एक रिगार्डिंग एक सिंपल सा कंसेप्ट समझना है आपको कि मास ऑफ जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, मास ऑफ जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, बताइए बताइए आप सभी कि मास ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं, वो आपको याद होगा कितने होते हैं, nine point one zero eight into ten to power nine point one zero eight into ten to power minus thirty one K G, ठीक है, minus thirty one K G. Similarly जो आपके मास ऑफ प्रोटॉन थे, मास ऑफ प्रोटॉन कितने हैं, one point six seven three into ten to power minus twenty seven K G, one point six seven three mass of proton into ten to power minus twenty seven K G, ठीक है। तो आपको पता चला कि देखिए एक चीज़ आते हैं, अगर P अपॉन Q है, कोई Q अपॉन P है, अगर P को अगर बढ़ाते हैं, नीचे क्वांटिटी बढ़ाएंगे, P को बढ़ाएंगे तो Q अपॉन P क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो इसका मतलब यही पता चलता है कि नीचे को, नीचे वाले क्वांटिटी को अगर हम बढ़ाते हैं तो होल क्वांटिटी क्या होता है, होल क्वांटिटी क्या होता है, घट जाता है, ठीक है। जैसे आपको पता है कि वन अपॉन टू और में, में और वन अपॉन थ्री में कौन सा वैल्यू बढ़ा है, वन अपॉन थ्री का वैल्यू बढ़ा, सॉरी वन अपॉन टू का वैल्यू बढ़ा है। क्यों? क्योंकि वन अपॉन टू का वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव होता है और इसका वैल्यू होता है जीरो पॉइंट थ्री थ्री। और यहाँ से आपको यह भी पता चल रहा है कि टू क्या है, कम है थ्री से, तो नीचे क्वांटिटी कम है तो होल क्वांटिटी क्या है, ज़्यादा है, ठीक है। सिमिलरली जो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं और मास ऑफ प्रोटॉन होते हैं, तो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होते हैं मास ऑफ प्रोटॉन से। कैसे? देखिए मास ऑफ सॉरी ज़्यादा बोल रहे हैं, sorry sorry mass of electron जो होते हैं वो कम होते हैं किसके, मास ऑफ प्रोटॉन से। क्यों कम होते हैं? क्योंकि देखिए मास ऑफ जो आपका इलेक्ट्रॉन है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन में ten to power minus thirty one है और मास ऑफ प्रोटॉन में ये इसको छोड़ दीजिए, ठीक है, इसको ध्यान तक थोड़ा देर के लिए छोड़ दीजिए। यहाँ पे ten to power minus thirty one है, यहाँ पे ten to minus twenty seven है, तो ten to power minus thirty one जो है वो क्या है, एक छोटा क्वांटिटी है ten to power minus twenty seven से। तो इसी तरह मास ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, कम होते हैं मास ऑफ प्रोटॉन के, तो नीचे क्वांटिटी कम हो गया तो होल क्वांटिटी क्या हो गया, ज़्यादा हो गया। इसी तरह यहाँ पे नीचे क्वांटिटी ज़्यादा है तो होल क्वांटिटी क्या हो गया, कम हो गया। तो इसके लिए ई अपॉन मास रेशियो इलेक्ट्रॉन का बड़ा होता है E upon mass ratio proton के। तो ये एक सिंपल सा कंसेप्ट था, इसको आप समझना था। यहाँ से आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं एमसीक्यू में। तो ये आपको ऐसे रटने से अच्छा है कि कुछ कंसेप्ट याद रखें ताकि आपको एग्जाम में अच्छे से याद रहे, हर चीज़ को रटना पॉसिबल नहीं है। तो चलिए नेक्स्ट समझते हैं एक हमारा लास्ट का टॉपिक, आज का लास्ट टॉपिक है न्यूट्रॉन्स। न्यूट्रॉन्स क्या होता है? न्यूट्रॉन्स से बेसिकली सभी समझते हैं कि ऐसे एलिमेंट के, किसी भी एलिमेंट के ऐसे पार्टिकल जो क्या हो, जिनके पास चार्ज जीरो हो, क्या हो, शून्य हो, जीरो चार्ज हो, ठीक है, उन्हें क्या कहते हैं, न्यूट्रॉन्स कहते हैं। जैसे आपको इलेक्ट्रॉन्स का डिस्कवर जे जे थॉम्सन ने किया था, उसी तरह प्रोटॉन्स का डिस्कवर कौन किन्होंने किया था, ई गोल्डस्टीन ने किया था। उसी तरह न्यूट्रॉन्स का डिस्कवर जेम्स चैडविक ने किया था। किसने किया था?
James Chadwick, sorry James Chadwick ने किया था। और न्यूट्रॉन्स ऐसे पार्टिकल होते हैं जो कि न्यूट्रल होते हैं, न्यूट्रल जिनके पास चार्ज क्या होते हैं, जीरो होते हैं। क्या होते हैं, जीरो चार्ज होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं, जीरो चार्ज होते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट है क्या, नेक्स्ट पॉइंट है क्या कि द मास जो होते हैं, जो मास होते हैं न्यूट्रॉन्स के, वो अप्रोक्सीमेटली यानी लगभग लगभग क्या होते हैं, बराबर होते हैं, अप्रोक्सीमेटली इक्वल होते हैं किसके, मास ऑफ हाइड्रोजन एटम के। किसके बराबर होते हैं, मास ऑफ हाइड्रोजन एटम के बराबर होते हैं। तो यहाँ से आपको पता चला कि मास ऑफ हाइड्रोजन एटम के जो मास होते हैं वो किसके मास के बराबर होते हैं, न्यूट्रॉन्स के मास के बराबर होते हैं, और वो किसके इक्वल होते हैं, one point six seven five into ten power minus twenty seven K G. और आपको एक और चीज़ दिख रहा होगा कि यहाँ पे जो प्रोटॉन्स के मास है, mass of proton one point six seven five या फिर six seven three into ten power minus twenty seven K G, यही चीज़ आपको यहाँ भी दिख रहा होगा one point six seven five into ten power minus twenty seven K G. आप सोच रहे हैं ऐसा क्यों, मास ऑफ प्रोटॉन के बराबर क्यों हो गया मास ऑफ न्यूट्रॉन। देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है, इस पॉइंट को अच्छे से समझिए कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि there their mass is approximately same as that of hydrogen atom. और देखिए हाइड्रोजन में एक एटम होते हैं, ठीक है, हाइड्रोजन में एक एटम होते हैं, ठीक है, हाइड्रोजन में एक एटम होते हैं, ठीक है। और यही एक एटम जो हाइड्रोजन क्या होते हैं, एच प्लस आयन के प्रेजेंट में ही होते हैं। क्या होते हैं, एच प्लस आयन के प्रेजेंट में, यानी प्रोटॉन्स के प्रेजेंस में होते हैं, प्रोटॉन के रूप में होते हैं। तो वो प्रोटॉन्स का जो मास होता है सिमिलरली क्या होता है यहाँ पे आपका न्यूट्रॉन्स के मास के बराबर लगभग लगभग हो जाता है, ठीक है। थोड़ा सा चेंजिंग है, किसका चेंजिंग है, यहाँ फाइव होते हैं, वहाँ पे क्या होते हैं, थ्री होते हैं। आप उसको लगभग लगभग सेम मान के चल सकते हैं, ठीक है। कितना मान के चल सकते हैं, one point six seven five into ten power minus twenty seven K G. तो यहाँ से आपको पता चला कि न्यूट्रॉन्स का मास हाइड्रोजन के मास के बराबर होता है और वो क्या होते हैं, अप्रोक्सीमेटली इक्वल होते हैं किसके मास के बराबर के, आपके प्रोटॉन्स के मास के बराबर के लगभग लगभग इक्वल होते हैं। तो ठीक है, ये वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर आपको एक और चीज़ पता चला यहाँ पे कि एच प्लस आयन क्या होते हैं, एक प्रोटॉन्स कहे जाते हैं। एच प्लस आयन को ही हम क्या कहते हैं, प्रोटॉन कहते हैं, ठीक है। और उसके मास भी क्या होते हैं, लगभग लगभग बराबर होते हैं, one point six seven three into ten power minus twenty seven K G के बराबर होते हैं, ठीक है। तो चलिए वन प्रोटॉन्स का ये मास होता है, कितने प्रोटॉन्स का, वन प्रोटॉन्स का मास होता है। तो चलिए वीडियो को यहीं तक यहीं तक रखते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए ताकि रेगुलर अपडेट आपको मिलता रहे। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलेंगे अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।